इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है, हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई side effect होता है तो उसमें हमारी कोई जब्मेदारी नहीं होगी। Glucoril MP2 Tablet एसार एक दवा है जो उच्छ रक्ट शरकरा यानि की शरकरा किस तर को नियंत्रत करने में मदद करती है। यह मूत्र के माध्यम से आपके शरीर से अतिरिक glucose को बाहर निकालने में मदद करता है। यह hormone insulin के लिए शरीर की प्रतिक्रिया में भी सुधार करता है जो हमारे शरीर में रक्ट शरकरा यानि की शरकरा किस तर को विनियंत्र करने के लिए जिम्मेदार है। insulin आपके रक्ट शरकरा के स्तर को कम करने में मदद करता है और भोजन करने के बाद उन्हें बढ़ने से रोकता है। जब तक यह निर्धारत किया गया है तब तक आपको इसे लेते रहना चाहिए। रक्ट शर्करा के स्तर को कम करना मधुमे के प्रबंधन का एक अनिवार्य हिस्सा है। यदि आप स्तर को नियंतरित कर सकते हैं, तो आप मधुमे की गंभीर जटिलताओं जैसे कि किड्नी की क्षती, आखों की क्षती, तंत्र का समस्याओं और अंगों के नुकसान के जोखिम को कम कर सकते हैं। उच्छित आहार और व्यायाम के साथ इस दवा को नियमित रूप से लेने से आपको सामान्य स्वस्थ जीवन जीने में मदद मिलेगी। इस दवा को अपने चिकित सकुग द्वारा बताई गई खुराक और अवधी में लें। इसे पूरा निगल लें। ग्लुकोरील MP2 टेबलेट एसर को भोजन के साथ लेना बहतर होता है। ग्लुकोरील MP2 टेबलेट एसर तीन एंटिडाबिटिक दवाओं का मिश्रन है अगलिमेपाइराइड, मेटफॉमिन और पायोगलिटाजोन। जब एकल या दोहरी चिकित सा प्रभावी नहीं होती है तो वे रक्ट शरकरा के बहतर नियंतरन प्रदान करने के लिए विभिन तंतरों द्वारा काम करते हैं। गलिमेपाइराइड एक सल्फिनीलूरिया है जो रक्ट शरकरा को कम करने के लिए अग्णियाशे द्वारा जारी इंसुलिन की मात्रा को बढ़ा कर काम करता है। मैट फॉर्मिन एक बिगवान आइड है यह लिवर में ग्लूकोज के उत्पादन को कम करता है आतों से ग्लूकोज के अवशोशन में देरी करता है और इंसुलिन के प्रती शरीर की समवेधनशीलता को बढ़ाता है। प्योगलिटाजोन एक थियाजोलिडाइन है जो इंसुलिन समवेधनशीलता को और बढ़ाता है।